फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक mithai की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। बनाने में केवल इसे 10 से 15 मिनट का ही समय लगेगा और बहुत ही कम सामान का यूज़ करके हम इसे बनाने वाले हैं। यानी इस mithai को बनाने के लिए ना ही हम मावे का यूज़ करने वाले हैं, ना चाशनी बनाएंगे और ना ही मिल्क पाउडर डालेंगे। बहुत ही आसान सी mithai है, आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो मैं VARSHA BHAWSAR, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नीचे लाल बटन है उसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है, इसके अंदर डाल देते हैं तीन कप नारियल का बूरा। तीन कप नारियल का बूरा लिया है, ग्राम से में देखा जाए तो तीन सौ ग्राम नारियल का बूरा है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और धीमी धीमी आंच पे इसे कुछ देर भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो जो इसका कलर है डार्क हो जाएगा। इसका कलर जो है हमें वाइट ही रहने देना है। तो हम इसे लगातार चलाते हुए कम से कम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। फ्रेंड्स, ये mithai बनाना बहुत ही आसान है। इस mithai को बनाने के लिए ना ही हमें चाशनी बनानी पड़ती है, ना ही इसमें मावा डालना पड़ता है और ना ही मिल्क पाउडर की आवश्यकता होती है। बहुत ही आसानी से mithai बनकर तैयार हो जाती है। जब आप इसे एक बार बनाओगे तो इसे बार बार बनाना पसंद करोगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से भून लिया है और ये अच्छे से गर्म हो चुका है, लेकिन इसका जो कलर है बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ पौना दो कप चीनी, यानी दो कप में से मैंने थोड़ी सी चीनी अलग कर ली है। मान के चलिए आप बरोबर ये पौना दो कप चीनी है। लेकिन अगर आप यहाँ पर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर पूरे दो कप चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चीनी और चीनी और नारियल का जो बूरा है इसे मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर डाला है आधा कप दूध और इसी के साथ हम डाल देते हैं आधा कप मलाई। तो तो मलाई डाल के भी इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम इस समय भी हम बिल्कुल लो रखेंगे और लगातार चलाते हुए इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो चीनी है जल्दी से घुल जाए। तो जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे आप ये देखेंगे कि ये थोड़ा पतला होने लगा है, लेकिन हमें इसे चलाना छोड़ना नहीं है, लगातार ही इसे चलाना है। तो फ्रेंड्स, मलाई डालने से ये होता है कि एक तो ये मावे का भी काम कर देती है और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा आता है। यानी बाज़ार से हमें कुछ भी नहीं लाना पड़ता है, घर पे रखे हुए सामान से ही ये mithai बनकर तैयार हो जाती है। अब आप ये देख सकते हैं ये थोड़ा गीला सा हो चुका है। तो अब हम इसे फिर से अच्छे से भूनेंगे और तब तक भूनेंगे जब तक ये बिल्कुल कढ़ाई नहीं छोड़ने लग जाता और जमने वाली कंसिस्टेंसी इसकी नहीं हो जाती। तो इसे भूनने में लगभग पाँच से छः मिनट का समय लग सकता है। आप इसे लगातार चलाते हुए ही भूनें। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से फिर से भून रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप मावे वाला khopra pak की रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइए। इसकी जो रेसिपी है मैं बहुत ही जल्दी अपलोड कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, अभी rakshabandhan भी आ रहा है। rakshabandhan पे आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिए, सभी को पसंद आएगी। अब आप देखेंगे पूरी तरह से कढ़ाई छोड़ने लगा है तो हम इसके अंदर डाल देते हैं आधा चम्मच इलायची पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पर रोज़ एसेंस का भी यूज़ कर सकते हैं और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पूरी तरह से जब कढ़ाई छोड़ने लगे तब आप समझ जाइए कि जो इसकी कंसिस्टेंसी है जमने वाली हो चुकी है। लेकिन अगर आपको ऐसे समझ नहीं पड़ता है तो इस मिश्रण को आप एक बर्तन में डालिए इस तरह से और इसकी गोली बना के देखिए, ये देखिए इसकी गोली पूरी तरह से बन रही है, यानी जो इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है, पूरी तरह से इसकी गोली बन रही है। तो इसी तरह से हमें यहाँ पर इस मिश्रण को बनाना है। तो आप चाहें तो यहाँ पर इस समय कटे हुए ड्राई फ्रूट्स का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जो मिठाई है केवल इलायची पाउडर से ही अच्छी लगेगी। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर देते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक ट्रे को पहले से ही घी लगा के ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो किसी थाली में इसे जमा सकते हैं। तो इस सारे मिश्रण को हम डाल देते हैं इस ट्रे के अंदर और इसे अच्छे से सेट कर देते हैं। चारों तरफ इसे अच्छे से फैला देते हैं। तो इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे अच्छे से फैलाइए। आप चाहें तो अपने हाथों की हेल्प भी ले सकते हैं। तो अब हम इसे जमने के लिए छोड़ देते हैं लगभग 10 से 15 मिनट के लिए, लेकिन आपको जल्दी हो तो आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो आप देखेंगे 15 मिनट में बहुत अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब मैं यहाँ पर लगा देती हूँ चांदी का वरक। अगर आपके पास हो तो लगा दीजिए, नहीं तो इस स्टेप को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर कुछ कुछ जगह मैंने चांदी का वरक लगा दिया है और अब हम इसे कर लेते हैं कट। तो आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से हमारी ये मिठाई कट रही है। मतलब यहाँ पर हमारी जो barfi है बहुत ही अच्छे से सेट हुई है। तो आप अपनी मनपसंद किसी भी साइज़ में इसे कट कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़े से छोटे पीस रख लीजिए या थोड़े बड़े रख लीजिए। यहाँ पर मैं इसके बिल्कुल चौरस पीस काट रही हूँ। और अब हम इसे निकाल लेते हैं ट्रे में से बाहर। तो आप देखेंगे कितनी आसानी से ये मिठाई बाहर निकल रही है। तो है ना फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाना बहुत ही आसान। तो बिना झंझट के बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर से बताइए। और अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर से शेयर कीजिए। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बेल आइकन है इसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही आप मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर इस तरह से पिस्ता लगा देती हूँ ताकि दिखने में और भी सुंदर लगे। अगर आप लगाना चाहें तो लगाइए, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बिना झंझट के, बिना मेहनत के बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी मिठाई बनी है। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।